नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IAS PCS ACADEMY में। और जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग साइंस का जो PRACTICE SET कर रहे हैं उसमें हम आगे देखेंगे। 315 तक हम लोग कल कर चुके थे, आज है 316। तो देखेंगे कि मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो 316 का हो जाएगा ऑप्शन बी थायराइड ग्रंथि। और उसके बाद आगे देखेंगे कि निम्नलिखित हार्मोन्स में से कौन सा हार्मोन है जो मादा में द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के लिए उत्तरदायी है? तो 317 का डी एस्ट्रोजन। आगे बढ़ेंगे और 18 में कह रहा है कि स्तनधारियों में थाइमस ग्रंथि मुख्यतः किससे संबंधित होती है? तो यह होती है आपका ऑप्शन सी शरीर की प्रतिरक्षा से। 19 में कह रहा है कि शरीर में कैल्शियम एवं फास्फोरस मेटाबॉलिज्म के लिए जिम्मेदार हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो यह होते हैं आपका ऑप्शन, ऑप्शन बी पैराथायराइड से। यहाँ पर एक सूची दी हुई और सूची को दूसरी सूची से मिलाना है और 320 में हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर है इसका ऑप्शन डी। तो उदक में रुधिर में यूरिया की मात्रा सामान्य से अधिक हो जाना। फिर है बी का 1 यूरीमिया, अल्पश्रवण से गर्भावस्था में गर्भपात हो जाना। फिर है सी का 2 इंसुलिन रुधिर में शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने वाला। और इसके बाद है प्रोजेस्टेरोन, तो वह वैसो वैसोप्रेसिन हार्मोन्स की कमी के कारण। चलिए आगे देखेंगे और लिखा है कि 21 में नर एवं मादा दोनों प्रकार के लैंगिक लक्षणों में पाए जाने वाले व्यक्तियों को कहा जाता है। तो 21 का डी पुंजायांगी या गाइनोड्रोमार्क। 32 में कह रहा है कि अनुवांशिक रूप से अभियांत्रिकी जीवाणुओं का उपयोग किसके उत्पादन हेतु किया जाता है? तो 22 का हो जाएगा ऑप्शन डी मानव इंसुलिन। नेक्स्ट देखेंगे, यहाँ पर भी एक सूची दी हुई है 23 में और उस सूची को दूसरी सूची से मिलाना है। तो देखिए यहाँ पर विटामिन्स है तो ऑप्शन बी होगा, तो ये है आपका कैराटिन। उसके बाद है बी वन एंजाइम है तो वह है पेप्सिन। और उसके बाद है आपका हार्मोन तो प्रोजेस्ट्रॉन आप जानते ही होंगे। फिर प्रोटीन है तो कैरेटिन एक प्रो, प्रोटीन है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, शुक्राणुओं का निर्माण होता है तो शुक्राणुओं का निर्माण जो होता है वह वृषण में होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। 25 में कह रहा है जब नर व मादा बाह्य लक्षणों के आधार पर पहचाना जा सकता है तो इसे कहते हैं। तो 25 में क्या कहते हैं इसे? तो इसे लैंगिक द्विरूपता कहते हैं। 26 में कह रहा है नर में गौण लैंगिक लक्षण उत्पन्न करने वाला हार्मोन होता है, तो यहाँ पर 26 का हो जाएगा ऑप्शन डी टेस्टोस्टेरोन। 27 में कह रहा है महिलाओं में आवर्त चक्र की अवधि होती है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है, तो 27 का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी 28 दिन।
नर में परिवार नियोजन हेतु प्रयुक्त, तो 28 का हो जाएगा option A vasectomy, option A होगा यहाँ पे सही। उनतीस में कह रहा है कि केवल नर में पाई जाने वाली ग्रंथि, तो ऑप्शन ए प्रोजेस प्रोटेस्ट ग्रंथि, ऑप्शन ए होगा यहाँ पे। रोजोचक या मेंस्ट्रुएशन साइकिल का निय, नियमन करने वाली ग्रंथि, तो 330 का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी पीयूष ग्रंथि, ऑप्शन सी। आगे बढ़ेंगे और सिफिलिस रोग का रोगजनक है, तो 31 में हम देखेंगे तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी ट्रेपोनेमा पैलिडम। मनुष्य है तो 32 में देखेंगे तो मनुष्य क्या है, तो जरायुज है, ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पे। अस्थायी परिवार नियोजन की विधि है, तो देखिए 33 में हो जाएगा आपका ऑप्शन ए कॉपर टी। चौंतीस परिवार नियोजन की यांत्रिक विधियां हैं, तो चौंतीस का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी, इनमें से सही, निरोध, डायफ्राम या कॉपर टी, ये सभी हो जाएगा ऑप्शन डी सही। आगे बढ़ेंगे, शरीर में ग्रेफियन पुटिकाएं कहाँ स्थित होती हैं, तो पैंतीस का हो जाएगा आपका सी स्त्री के अंडाशय में। अनिषेक अनिषेकजनक जनन क्रिया में होता है, तो छत्तीस का हम लोग देखेंगे तो छत्तीस का हो जाएगा डी, बिना निषेचन के अंड में विदलन होता है। आगे बढ़ेंगे, प्रोटोजोआ संघ के जंतुओं में अलैंगिक जनन किस विधि के द्वारा होता है, देखिए थर्टी सेवन का हो जाएगा ऑप्शन बी द्विखंडन के द्वारा। माहवारी चक्र में पुटिका प्रवस्था कितने दिन की होती है, तो थर्टी एट का हो जाएगा दस से बारह दिन। मादा मादा जनन हार्मोन्स है, तो थर्टी नाइन का हो जाएगा सी एस्ट्रोजन। आगे बढ़ेंगे, लिखा है कि स्त्रियों में अंडोत्सर्ग के पश्चात ग्रेफियन पुटिका के फट जाने से निम्नलिखित में से कौन सी संरचना बनती है, तो चालीस का एक कार्पस लूटियम। इकतालीस में लिखा है कि स्तनियों में प्राथमिक रूप से अंडाशय का संबंध होता है, तो इकतालीस का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी अंडाणुओं के उत्पादन से। गर्भ निरोधक गोलियां क्या रोकती हैं, तो बयालीस का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी अंडोत्सर्ग। शुक्रजनन में अंतिम रूप से एक प्राथमिक स्पर्म स्पर्मेटोसाइट से बने शुक्राणुओं की संख्या कितनी होती है, बी चार। सूक्ष्म कोशिकाएं जो परिवर्धित अंडों में से उनके परिपक्वन के समय पृथक हो जाते हैं वे क्या कहलाते हैं, तो चवालीस का हो जाएगा सी लोपिकाएं। निम्न में से कौन सा हार्मोन अंडोत्सर्ग के लिए उत्तरदायी है, तो पैंतालीस का D luteinizing hormone, option D हो जाएगा। ग्रेफियन पुटिका का परिपक्वन निम्न में से किस हार्मोन के प्रभाव से होता है, तो 46 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी पुटिका प्रेरक हार्मोन।
आगे बढ़ेंगे और देखेंगे सैंतीस में कि स्तनियों में अंडोत्सर्ग के पश्चात बनने वाली अंतःस्रावी रचना कौन सी होती है? तो यहाँ पर फोर्टी सेवन का आपका हो जाएगा ऑप्शन बी कार्पस एल्बिक। अड़तालीस में करें निम्न में से किस अंग में स्तनधारियों में अंडाणुओं का निषेचन होता है? तो फोर्टी एट का बी फेलोपियन नलिका में। वृषण में पुरुष जनन हार्मोन का निर्माण करने वाली कोशिकाएं कौन सी हैं? फोर्टी नाइन का हो जाएगा सी सार्टोली की कोशिकाएं। आगे बढ़ेंगे और लिखा है शुक्राणुओं का पूरी पक्वन निम्न में से कहाँ होता है? तो पचास का हो जाएगा आपका ऑप्शन ए एपिडा एपिडिडाइमिस में। लिखा है कि स्तनियों में वृषण एक लचीली रज्जु द्वारा वृषण कोश के पश्च तल पर जुड़ा होता है। तो यहाँ पर इक्यावन के हम ऑप्शन देखेंगे। तो इसे क्या कहते हैं? तो इक्यावन में हम देख लेंगे। तो इसे कहते हैं आपका ऑप्शन बी स्पेंटिक कार्ड। चलिए बावन में एक सूची को दूसरी सूची से मिलाना है तो हम इसका देख लेंगे। अभी आपने पढ़ा कि ग्राफियन पुटिकाएं तो ये है अंडाशय की सतह पर छोटे छोटे दानों जैसे उभरे होते हैं। फिर है शुक्र जनन नलिकाएं तो शुक्राणुओं का निर्माण, और उसके बाद है आपका फेलोपियन नलिकाएं, तो ये हो जाएंगे अंडवाहिनियों का प्रारंभिक कुंडलित भाग। फिर है प्रोस्टेट ग्रंथि, तो है मूत्रमार्ग की अम्लीयता को समाप्त करना, तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा आपका। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर भी एक सूची दी है तिरपन में, और उस सूची को दूसरी सूची से मिलाएंगे हम लोग। तो देखते हैं पेरिनियल ग्रंथियाँ, तो यहाँ पर हो जाएगा पेरिनियल ग्रंथियाँ जो होती हैं, माफ़ कीजिएगा, तो पेरिनियल ग्रंथियाँ जो होती हैं आपकी, वह होती हैं आपकी गुदा एवं जनन छिद्र के बीच स्थित ग्रंथियाँ। उसके बाद है ब्रोंथलिन ग्रंथियाँ, तो वह होती हैं योनि के योनि के पार्श्व में स्थित एक जोड़ी ग्रंथियाँ। उसके बाद है सी क्लाइटोरिस, तो क्लाइटोरिस होता है आपका ऑप्शन बी, भग के ऊपर और स्थित छोटी सी घुंडीनुमा रुचना। और उसके बाद है फिर लेंडिक कोशिकाएं, तो अंतःस्रावी कोशिकाएं। चलिए नेक्स्ट देखेंगे। लिखा है कि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्रवण किसके द्वारा होता है? तो चौवन में हम देखेंगे तो वह होता है कार्पस लुटियस में। अनेक स्तनियों में वृषण उदर गुहा के बाहर वृषण कोशों में होते हैं क्योंकि, तो पचपन में हम देखेंगे तो ये होते हैं शुक्र जनन देह ताप से कम ताप पर होता है। आगे बढ़ेंगे, भ्रूण को एनिम एमनिओन एवं एमनिओटिक द्रव किससे बचाता है? तो 56 का हो जाएगा आपका सी, झटकों से। टेस्ट ट्यूब शिशु के लिए क्या होता है? तो 57 का हो जाएगा ये निषेचन शरीर के बाहर। आगे बढ़ेंगे, एड्स रोग के निदान में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो 58 में option A western blotting. AIDS रोग में प्रयोग की जाने वाली महत्वपूर्ण दवा कौन सी है? तो 59 का हो जाएगा डी, इनमें से सभी। तो एजेड एजेडटी ट्रिपल ड्रग थेरेपी और विडोव्यूडाइन। साठ में कह रहा है सूजक रोग का संक्रमण किसके कारण होता है? तो साठ में हो जाएगा जीवाणुओं के कारण, ऑप्शन ए। मादा जनन पथ में पहुंचने के पश्चात मानव शुक्राणु अपनी निषेचन क्षमता सुरक्षित रखते हैं, तो वह इकसठ का हम देख लेंगे और <clears throat> माफ़ कीजिएगा इकसठ का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन डी, एक से दो दिन के लिए। श्वासोच्छ्वास में व्यय होता है, तो बासठ का देख लेंगे, तो बासठ का ऑप्शन बी होगा यहाँ पर, रासायनिक ऊर्जा का। तिरसठ में कह रहा है श्वसन द्वारा उत्पन्न ऊर्जा का संचयन होता है, तो तिरसठ का हो जाएगा ऑप्शन डी एटीपी अणुओं में। चौंसठ में लिखा है कि श्वसन में बाहर निकली वायु CO2 की मात्रा होती है लगभग, तो चौंसठ का हो जाएगा डी चार प्रतिशत। श्वासोच्छ्वास में बाहर निकली वायु में ऑक्सीजन होती है लगभग, तो यहाँ पर पैंसठ का हो जाएगा आपके पास ए, करीब करीब सत्रह प्रतिशत। फुसफुसों में कूपिकाओं की संख्या होती है, तो यहाँ पर छाछठ का हो जाएगा डी तीस करोड़, क्या बात है। सड़सठ में कह रहा है फुस फुसफुसों में कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रुधिर आता है, तो सड़सठ का सी हृदय के दाहिने निलय से फुसफुस से ऑक्सीजन युक्त रुधिर ले जाती है, तो सिक्सटी एट का हो जाएगा सी फुसफुसी सिरा बाएं निलंद को प्रतिक्रिया प्रक्रिया जिसमें ऊर्जा अवशोषित होती है, तो सिक्सटी नाइन का हो जाएगा ऑप्शन ए एडीपी और एटीपी। नेक्स्ट देखेंगे फेफड़ों में रुधिर एवं कोष्ठकीय वायु के बीच गैसीय विनिमय किस प्रक्रिया द्वारा होता है, तो यहाँ पर सत्तर का ए हो जाएगा सामान्य विसरण। जब ग्लूकोज का विकिरण यीस्ट द्वारा होता है तो अंतिम उत्पाद होते हैं, तो इकहत्तर का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी इथेनॉल तथा सी ओ टू। बहत्तर में लिखा है कि कार्बन मोनोऑक्साइड का विषैला प्रभाव इसलिए होता है कि हीमोग्लोबिन से जुड़ने की इसकी तत्परता ऑक्सीजन की अपेक्षा होती है लगभग, तो यहाँ पर बहत्तर का हो जाएगा सी दो सौ गुना। ग्लाइकोलाइसिस में एटीपी के दो अणुओं के अतिरिक्त अन्य दो अणु किसके बनते हैं, तो तिहत्तर में हम देखेंगे दोस्तों, तो तिहत्तर का हो जाएगा N A D H D H two का। चलिए चौहत्तर में लिखा है कि ऊर्जा के लिए कोशिकीय ईंधन के विघटन को कह सकते हैं, तो चौहत्तर में हम कह सकते हैं आपको ऑप्शन डी ये सब, यानी कि जैव रासायनिक जरण, अपचय और अंतःश्वसन। पचहत्तर में कह रहा फेफड़ों की कुल सामर्थ्य होती है, तो पचहत्तर का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी सजीव सामर्थ्य तथा अवशेष वायु का योग। चलिए आगे बढ़ेंगे।
किसके जरण में O2 की खपत और CO2 की मुक्ति बराबर होती है? तो छिहत्तर में वो देखेंगे तो वो है ग्लूकोज। सतहत्तर में फॉस्फेट बॉन्ड ऊर्जा की अधिकतम मात्रा किस अवस्था में बनती है? तो सतहत्तर का हम देखेंगे तो सतहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन डी, क्रेब्स चक्र। अठहत्तर अवायवीय श्वसन में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो अठहत्तर का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन बी, ग्लाइकोलाइसिस। नेक्स्ट देखेंगे सेवेंटी नाइन में कह रहा है कि कोशिकीय श्वसन में ग्लूकोज के एक अणु के ऑक्सीकारक जरण में thirty eighty, thirty eight ATP अणु निम्न प्रकार से बनते हैं। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन हो जाएगा दो एटीपी अणु माइटोकॉन्ड्रिया के बाहर तथा छत्तीस इनके भीतर। अस्सी में वह पदार्थ जो ग्लाइकोलाइसिस को क्रेब्स चक्र से जोड़ता है, तो यहाँ होगा एसिटिल को एंजाइम। आगे बढ़ेंगे, इक्यासी में कह रहा है कि ग्लाइकोलाइसिस होता है, तो यहाँ पर होता है आपका ऑप्शन डी, कोशा द्रव्य में। नेक्स्ट देखेंगे, मानव में श्वसन दर प्रति मिनट होती है, तो लगभग यह होती है बयासी का हो जाएगा ऑप्शन सी, बारह से पंद्रह बार। श्वसन में रुधिर का कौन सा घटक O2 का अवशोषण करता है? तो 83 का हो जाएगा option A RBC, red blood cells जिसको बोलते हैं। अवायवीय श्वसन में पेशी कोशाएं ग्लूकोज को किसमें बदलकर ऊर्जा उत्पादन करती हैं? तो चौरासी का हो जाएगा यहाँ पर बी, लैक्टिक अम्ल। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, और पचासी में कह रहा है कि ग्लाइकोलाइसिस में अंत में, तो ग्लाइकोलाइसिस में अंत में, तो पचासी का देखेंगे तो वह होता है ग्लूकोज पार्विक अम्ल में बदलता है, ऑप्शन बी। छियासी सिट्रिक अम्ल के चक्र, अम्ल चक्र के ऑक्सैलिक अम्ल से मिलने से पहले पार्विक अम्ल किसका, किसमें बदलता है? तो 86 का हो जाएगा बी, एसिटिल सी ए ओ में। चलिए, कोशाओं में ग्लूकोज के जरण में प्रथम चरण है, तो 87 का हो जाएगा ऑप्शन सी, ग्लाइकोलाइसिस। कोशाओं में ग्लूकोज के एक अणु के पूर्ण ऑक्सीकरण विखंडन में सामान्यतः एटीपी के कितने अणु बनते हैं? तो 88 का हो जाएगा ऑप्शन बी, 38। आगे बढ़ेंगे, फेफड़ों से जाने वाले रुधिर में सारी हीमोग्लोबिन ऑक्सीकृत होती है और उनके ऊतकों में पहुंचते ही इसमें काफ़ी O2 मुक्त हो जाती है, क्योंकि तो थर्टी नाइन, एटी नाइन का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन सी, फेफड़ों की तुलना में ऊतकों में O2 का सांद्रण कम और CO2 का सांद्रण अधिक होता है। आगे बढ़ेंगे, एक ग्राम मोल से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा होती है, तो 90 का देखेंगे तो वह होती है सब में बराबर।
मनुष्य को ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट्स की आवश्यकता होती है जिसे वह प्राप्त कर सकता है, तो यहाँ इक्यानबे का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए स्टार्च से। कार्बोहाइड्रेट्स का आर क्यू मान होता है, तो बानबे का हो जाएगा आपके पास ऑप्शन ए एक। मनुष्य में प्रवाही वायु कितने मिलीमीटर मिलीलीटर होती है? तो तिरानबे का बी 500 मिलीलीटर। चलिए आगे बढ़ेंगे और लिखा हुआ है यहाँ पर कि साइटोक्रोम ऑक्सीडेज में उपस्थित धातु तत्व होता है, तो यहाँ पर उपस्थित धातु तत्व के बारे में कह रहा है, तो चौरानबे का हो जाएगा डी लौह एवं तांबा। पंचानबे में श्वसन कौन करता है? तो पंचानबे का हो जाएगा ऑप्शन बी सारी शरीर कोशाएं। पहाड़ियों में आरबीसी की संख्या अधिक होती है क्योंकि, तो यहाँ पर छियानबे का सी पहाड़ पर वायु कम संघनित होती है। ऊंचे पहाड़ पर, तो सत्तानबे में देखेंगे तो वह होता है कि वायु की, वायु में O2 की कुल मात्रा घट जाती है। यहाँ पर लिखा है अट्ठानबे में कि पायरुविक, पायरुविक अम्ल में कार्बन परमाणुओं की संख्या होती है, तो 98 का बी तीन। आगे बढ़ेंगे, निन्यानवे में कह रहा है कि ग्लाइकोलाइसिस में एंजाइम कहाँ पाए जाते हैं, तो निन्यानवे का हो जाएगा ऑप्शन सी कोशाद्रव्य में। ग्लाइकोलाइसिस के अंतर्गत पायरुविक अम्ल को लैक्टिक अम्ल में किन कोशिकाओं में बदला जाता है, तो यहाँ पर 400 का सी त्वचा की। स्तनियों में श्वसन श्वास दर मुख्यतः किस पर निर्भर करती है, तो 401 का डी डायफ्राम के अवतल होने की सीमा। दो में कह रहा है कार्बोहाइड्रेट तथा वसा मेटाबॉलिज्म के प्रमुख अंतिम उत्पाद हैं, तो 102 का हो जाएगा ऑप्शन बी CO2 पार्विक, पायरुविक अम्ल। श्वसन में पायरुविक अम्ल तो तीन का हो जाएगा ऑप्शन ए O2 की उपस्थिति में ही बनता है। चार में लिखा है कि सामान्य श्वसन में प्रत्येक श्वास में अंतःश्वासित तथा उच्छ्वासित वायु की मात्रा होती है, तो 404 का हो जाएगा ऑप्शन सी प्रवाही वायु। किस कारण ऊतकों में ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन निकालकर ऊतक द्रव्य में जाती है, तो पाँच का हो जाएगा सी O2 की कमी और सी ओ टू की अधिकता। छः में कह रहा है माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या कौन सी पेशियों में सबसे अधिक होती है, तो यहाँ पर छः का हो जाएगा ऑप्शन सी हृदय की। सात में किसके लिए श्वसन भागफल एक से कम होता है, तो 407 का ए वसा के लिए। आगे बढ़ेंगे, फुसफुस धूलिमयता में से श्रमिक रोगग्रस्त होते हैं जो मुख्यतः कार्यरत हैं। तो आप जानते हैं कि 408 का बी हो जाएगा कोयला उद्योग में। देशव्यापी गंभीर तीव्र श्वसन लक्षण सार्स जो बार बार समाचारों में आता है, निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो 409 का हो जाएगा डी, विषाणु के, यानी कि वायरस। रक्त में CO2 मुख्यतः किस रूप में वहन की जाती है? तो 410 का D N A H C O three में। ग्यारह सी ओ टू की सर्वाधिक मात्रा रक्त द्वारा किस रूप में संवहित होती है? तो ग्यारह में हो जाएगा ए, बाइकार्बोनेट्स। बारह में कह रहा है फेफड़ों की कूपिकाओं में गैसीय विनिमय किस प्रकार होता है? तो बारह का हो जाएगा ऑप्शन बी, सक्रिय ट्रांसपोर्ट। मनुष्य के हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन के कितने अणु लगे होते हैं? तो तेरह का हो जाएगा डी, चार। चौदह में ग्लूकोज के एक अणु से यदि दो अणु पायरुविक अम्ल बने तो कुल कितने अणु एटीपी का शुद्ध लाभ होता है? तो चौदह का हो जाएगा बी, चार। श्वसन केंद्र कहाँ स्थित होता है? तो पंद्रह में हो जाएगा आपके बाद ए, मेडुला में। आगे बढ़ेंगे। सोलह में कह रहा है निम्न में से कौन सा अंग पूर्ण उत्सर्जी अंग है? तो यहाँ पर सोलह का हो जाएगा ऑप्शन ए, वक्र। यूरिया का संश्लेषण होता है तो सत्रह का सी, यकृत में। फिर अमोनिया का यूरिया में परिवर्तन होता है तो अठारह का हो जाएगा बी, यकृत में। तो मित्रों यह थे सौ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा है आप लोगों को पसंद आया होगा वीडियो। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मेहनत करते रहिए, निरंतर अभ्यास ही सफलता की कुंजी है। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।